नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar सरकार Bihar के शिक्षकों के लिए एक अच्छी खबर लेकर सामने आई है, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार Bihar के शिक्षकों को एक बड़ी सौगात देने जा रहे हैं। जी हां, जहां एक तरफ Bihar के शिक्षकों की नाराजगी लगातार सरकार से बरकरार है, आंदोलन आंदोलन से लेकर प्रदर्शन तक किए जा रहे हैं, शिक्षकों की तरफ से मांगों को रखा जा रहा है, तो वहीं अब दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Bihar के शिक्षकों के लिए बड़ा आदेश जारी किया है, जहां Bihar के शिक्षकों को नई सौगात मिलने जा रही है। दरअसल नीतीश सरकार Bihar के रिटायर्ड शिक्षकों को फिर से रोजगार देने का मौका लेकर आई है। राज्य के सभी प्रखंडों में तीन तीन प्रखंड साधन सेवी की तैनाती की जाएगी। इसके लिए सेवानिवृत्त शिक्षकों का चयन प्रखंड साधन सेवी के रूप में किया जाएगा। इसको लेकर Bihar शिक्षा परियोजना परिषद ने आदेश जारी कर दिया है। राज्य में कुल 1611 पदों पर इसकी तैनाती होगी। साधन सेवी के रूप में चयनित रिटायर्ड शिक्षकों के लिए सैलरी भी तय कर ली गई है। इसके चयन के लिए जिला स्तर पर 15 दिनों के अंदर विज्ञापन जारी किया जाएगा। इसके लिए जिला स्तर पर चयन समिति का गठन 15 जुलाई तक किया जाएगा। समिति की बैठक 24 से 31 जुलाई के बीच होगी। चयनित को बीस हजार रुपए महीना नियत वेतन दिया जाएगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी चयन समिति के अध्यक्ष होंगे। 534 प्रखंड और 3 शहरी संसाधन केंद्र समेत कुल 537 संसाधनों के लिए 1611 प्रखंड साधन सेवी का चयन किया जाएगा। गौरतलब है कि राज्य के हर एक प्रखंड में मौजूद प्राथमिक या प्रारंभिक स्कूलों में तैनात शिक्षकों के कार्यों का पर्यवेक्षण, मॉनिटरिंग और सहयोग प्रदान करने के लिए साधन सेवी को नियुक्त किया गया है। हर प्रखंड पर 3 साधन सेवी होते हैं। इन्हें विशेषज्ञों का एक समूह माना जाता है, जो आवश्यकता अनुसार शिक्षकों को समय-समय पर प्रशिक्षण देते हैं। नीतीश कुमार की सरकार Bihar के Retired Teachers के लिए एक बड़ी सौगात लेकर आई है, जहां अब Bihar के रिटायर्ड शिक्षकों को साधन सेवी बनने का मौका मिलेगा, जिसको लेकर विज्ञापन 15 जुलाई तक जारी कर दिया जाएगा। 24 से 31 जुलाई तक समीक्षा होगी, जिसके बाद आगे की प्रक्रिया बढ़ाई जाएगी। हर प्रखंड पर 3 साधन सेवी को नियुक्त किया जाएगा, जिसकी सैलरी भी तय कर ली गई है। सारी जानकारी साधन सेवी से जुड़ी हुई हमने आपको इस खबर में बताई है। तो अब वो शिक्षक जो रिटायर हो चुके हैं Bihar सरकार की सेवा से, अब उन्हें एक नया और बड़ा मौका मिलने जा रहा है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।